हेलो एवरीवन, अगर हमारे पावर सिस्टम में वोल्टेज का variation plus minus five percent होता है तो ये बेसिकली एक्सेप्टेबल है प्लस माइनस फाइव परसेंट का वोल्टेज वेरिएशन। मगर वोल्टेज का वेरिएशन अगर प्लस माइनस फाइव परसेंट से ज़्यादा होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं प्लस माइनस सेवन परसेंट होता है, तो ऐसे केस में हमारा जो पावर सिस्टम है वो अनस्टेबल हो सकता है वोल्टेज को लेकर। पावर सिस्टम की जो स्टेबिलिटी होती है उसको हम लोग तीन पैरामीटर के रेस्पेक्ट में डिफाइन करते हैं। सबसे पहला इन टर्म्स ऑफ वोल्टेज, दूसरा in terms of angular stability, तीसरा इन टर्म्स ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो वोल्टेज स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग अगर आपका पावर सिस्टम का वोल्टेज, पावर सिस्टम का वोल्टेज अगर प्लस माइनस फाइव परसेंट अगर वेरिएशन अगर हो रहा है तो प्लस माइनस फाइव परसेंट का जो वेरिएशन होता है वो चल जाता है। मगर अगर प्लस माइनस फाइव परसेंट से ज़्यादा अगर वोल्टेज वेरिएशन हो रहा है, प्लस माइनस फाइव परसेंट से ज़्यादा वोल्टेज वेरिएशन आपके सिस्टम को बना सकता है अनस्टेबल। और उससे भी इंपॉर्टेंट अगर हम लोग देखें, अगर हम लोग एक्यूमेंट्स को देखें, अगर हम लोग होम एक्यूमेंट्स को देखें, मान लेते हैं हीटर है, हीटर को कितना वोल्टेज चाहिए, 230 वोल्ट चाहिए। अगर 230 वोल्ट से प्लस फाइव परसेंट और माइनस फाइव परसेंट अगर कम ज़्यादा होता है, ओवर वोल्टेज अंडर वोल्टेज होता है, तो ऐसे केस में आपका जो हीटर होगा काम कर जाएगा प्लस माइनस फाइव परसेंट के लिए। मगर अगर वोल्टेज का variation plus minus seven percent हो जाता है तो ऐसे केस में होगा कि आपका जो हीटर होगा वो काम नहीं कर पाएगा। तो ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है हमारे जो घर का जो होम एक्यूपमेंट होता है वो बराबर से काम कर पाएगा अगर वोल्टेज का वेरिएशन अगर प्लस माइनस फाइव परसेंट में ही हो रहा है। तो अगर वोल्टेज का variation plus minus seven percent होता है तो ऐसे केस में हमारा जो होम इक्विपमेंट होगा, जितने भी जो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल जो डिवाइस होगी वो काम नहीं कर पाएंगे। तो ये रीज़न की वजह से हमारे पावर सिस्टम का जो वोल्टेज होता है उसे हमें क्या करना होता है, उसे हमें कंट्रोल करना होता है ताकि वोल्टेज का variation plus minus five percent ही हो। तो अभी हम लोग बात करने वाले voltage control of transmission line के बारे में। Hello everyone, welcome to Complex Engineering. तो कॉम्प्लेक्स Engineering चैनल पर आपको Engineering से रिलेटेड हर एक वीडियोस मिलेंगे और साथ ही साथ आपको फिजिक्स से रिलेटेड भी वीडियोस मिलेंगी। अगर आप इलेक्ट्रिकल Engineering डिपार्टमेंट से बिलोंग कर रहे हो तो ये कॉम्प्लेक्स Engineering चैनल आपके लिए बहुत यूज़फुल होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिकल Engineering के बहुत सारे सब्जेक्ट ये कॉम्प्लेक्स Engineering चैनल पर कवर किए गए। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, variation in voltage must be plus minus five percent of rated voltage. Voltage में जो वेरिएशन है प्लस माइनस फाइव परसेंट ही होना चाहिए रेटेड वोल्टेज का। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, हमें ये देखना है कि जो ओवर वोल्टेज और जो अंडर वोल्टेज है उसका क्या क्या रीज़न हो सकता है। ओवर वोल्टेज का क्या रीज़न हो सकता है, Ferranti effect in line. Line में फेरेंटी इफेक्ट होने की वजह से आपके सिस्टम का वोल्टेज ओवर हो सकता है। Similarly leading power factor load due to negative regulation, leading power factor load के वजह से भी आपके सिस्टम में ओवर वोल्टेज हो सकता है। सिमिलरली अंडर वोल्टेज का अगर आप रीज़न देखो तो जो अंडर वोल्टेज का जो रीज़न होता है वो बेसिकली होता है लैगिंग पावर फैक्टर लोड। अगर आपका कोई लोड है जो कि लैगिंग पावर फैक्टर पर ऑपरेट हो रहा है तो ऐसे केस में आपको अंडर वोल्टेज की प्रॉब्लम मिल सकती है। तो अंडर वोल्टेज आपको basically lagging power factor load की वजह से मिलेगा। ओवर वोल्टेज आपको लीडिंग पावर फैक्टर लोड और फेरेंटी इफेक्ट की वजह से मिलेगा। इसके बारे में हमने बात किया था फेरेंटी इफेक्ट होता क्या है। तो यहाँ पर ये ओवर वोल्टेज अंडर वोल्टेज इसे हमें क्या करना है, कंट्रोल करना है। तो यहाँ पर ये जो सिस्टम का जो वोल्टेज कंट्रोल है, आप अच्छी तरीके से बोल सकते हो पावर सिस्टम का वोल्टेज कंट्रोल या फिर आप बोल सकते हो Transmission line का जो वोल्टेज कंट्रोल है, उसे कंट्रोल करने के हमारे पास दो मेथड होते हैं। एक स्टैटिक कंट्रोल मेथड होता है और दूसरा होता है dynamic control method. Static control method में आप बेसिकली यूज़ करते हो स्टैटिक डिवाइसेस जैसे कि कंप अपना कैपेसिटर पैनल हो गया, कैपेसिटर बैंक हो गया। स्टैटिक डिवाइसेस मतलब कैपेसिटर इंडक्टर ये स्टैटिक डिवाइस होते हैं। सिंक्रोनस मोटर सिंक्रोनस जनरेटर ये बेसिकली होते हैं डायनेमिक डिवाइसेस, डायनेमिक मशीन्स होते हैं। तो यहाँ पर आप बेसिकली वोल्टेज को कंट्रोल कर सकते हो with the help of static component और with the help of dynamic component. Similarly voltage controlling controlling को हम लोग ऐसा भी क्लासीफाई करते हैं इंटरनल वोल्टेज कंट्रोल और दूसरा होता है एक्सटर्नल वोल्टेज कंट्रोल। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इंटरनल वोल्टेज कंट्रोल के बारे में, फिर उसके बाद एक्सटर्नल वोल्टेज कंट्रोल ही दो टाइप में क्लासीफाई किया गया है, जो कि स्टैटिक और दूसरा है डायनेमिक। तो यहाँ पर हम अगर हम लोग देखें इंटरनल वोल्टेज कंट्रोल में हम लोग करते हैं क्या, हमारा जो पावर हाउस होता है, पावर हाउस में बेसिकली क्या लगा होता है पावर प्लांट में, या फिर बोल सकते हो पावर हाउस में लगा होता है जनरेटर, और वो जो जनरेटर होता है उसके साथ हम लोग लगा देते हैं एवीआर। और ये जो एवीआर होता है जन पावर हाउस के अंदर लगा होता है, तो यही रीज़न की वजह से जो वोल्टेज कंट्रोल मेथड है इसको हम लोग बोलते हैं इंटरनल वोल्टेज कंट्रोल मेथड। ये एवीआर करता क्या है, जो एवीआर होता है वो जनरेटर के जनरेटर के फील्ड करंट को कंट्रोल करता है, जिसकी वजह से जनरेटर का जो टर्मिनल वोल्टेज होता है वो कंट्रोल होता है, ऑल्टरनेटर का जो टर्मिनल वोल्टेज होता है वो कंट्रोल होता है। तो internal voltage control method, internal voltage internal voltage can be control using AVR. Internal voltage को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं एवीआर का यूज़ करते हुए। एवीआर का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर। तो जो एवीआर होता है बेसिकली जनरेटर के अं-, अंदर लगा होता है, जो कि बेसिकली टर्मिनल वोल्टेज को कंट्रोल करता है जनरेटर के by controlling the field current of generator. और जो एवीआर होता है जनरेटर के फील्ड करंट को कंट्रोल करते हुए जनरेटर का टर्मिनल वोल्टेज कंट्रोल करने का काम करता है। तो ये इंटरनल वोल्टेज कंट्रोल के जब हम लोग बारे में बात करते हैं तो एवीआर के बारे में हम लोग बात करते हैं। अभी आ जाते हैं एक्सटर्नल वोल्टेज कंट्रोल के बारे में। तो एक्सटर्नल वोल्टेज कंट्रोल में आपके पास दो टाइप के मेथड है, जैसे कि हमने डिस्कस किया स्टैटिक और डायनेमिक। स्टैटिक में हमारे पास होता है shunt compensate shunt capacitor method, series capacitor method, shunt reactor method. और जो डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल है उसमें हमारे पास मेथड होता है synchronous motor method of controlling the voltage. तो यहाँ पर ये शंट कैपेसिटर मेथड में हम लोग क्या करते हैं, शंट कैपेसिटर मेथड में जो कैपेसिटर होता है उसको हम लोग शंट वाली ब्रांच में लगा देते हैं, और जो कैपेसिटर होता है वोल्टेज को कंट्रोल करने का काम करता है। और सीरीज़ कैपेसिटर वाली आ, केस में क्या होता है, जो कैपेसिटर होता है उसको हम लोग सीरीज़ वाली ब्रांच में लगा देते हैं, और जो कैपेसिटर होता है वोल्टेज को कंट्रोल करने का काम करता है। और ये जो शंट कैपेसिटर मेथड और जो सीरीज़ कैपेसिटर मेथड है इसको हम लोग शंट कंपनसेशन मेथड भी बोलते हैं और सीरीज़ कंपनसेशन मेथड भी बोलते हैं। तो बात करेंगे आगे के कॉन्सेप्ट में। तो यहाँ पर ये जितने भी हमने मेथड बात किया, शंट कैपेसिटर हो गया, सीरीज़ हो गया, शंट रिएक्टर हो गया, डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल हो गया जिसमें सिंक्रोनस मोटर आ जाता है। यहाँ पर अब ये डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल हटा दो, I hope आपको क्लासिफिकेशन समझ में आ गया होगा। एक्सटर्नल वोल्टेज कंट्रोल दो टाइप में क्लासीफाई किया गया है। सबसे पहला होता है अपना स्टैटिक वोल्टेज कंट्रोल और दूसरा होता है dynamic voltage control. Static voltage control में आता है शंट कैपेसिटर, सीरीज कैपेसिटर और शंट रिएक्टर, और डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल में आ जाता है आपका सिंक्रोनस मोटर।
यहाँ पर अगर हम लोग देखें जितने भी मेथड, ये जो एक्सटर्नल वोल्टेज कंट्रोल मेथड है, ये सारे के सारे मेथड में हम लोग क्या करते हैं, रिएक्टिव पावर को कंट्रोल करते हैं फॉर कंट्रोलिंग दी वोल्टेज। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें by using this method reactive power is control which control external voltage. ये सारे मेथड का यूज़ करते हुए हम लोग रिएक्टिव पावर को कंट्रोल करते हैं जिसके हेल्प से एक्सटर्नल वोल्टेज कंट्रोल होता है। यहाँ पर अगर हम लोग देखें कैपेसिटर और ये इंडक्टर से जुड़ी हमें ये दो इन्फॉर्मेशन के बारे में पता होना चाहिए। कैपेसिटर में जो करंट होता है वो क्या करता है, वोल्टेज को लीड करता है, और इंडक्टर के केस में कैपेसिटर में जो करंट होता है वोल्टेज को लीड करता है, और इंडक्टर के केस में जो करंट होता है वो क्या करता है, लैग करता है। किसको लैग करता है, वोल्टेज को। जो कैपेसिटर होता है, जो कैपेसिटर होता है लैगिंग पावर, जो कैपेसिटर होता है डिलीवर करता है लैगिंग पावर को और लीडिंग पावर को एब्जॉर्ब करता है, और जो इंडक्टर होता है वो लैगिंग पावर को डिलीवर करता है और लीडिंग पावर को क्या करता है, लीडिंग पावर को करता है एब्जॉर्ब। लीडिंग पावर को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। तो जो कैपेसिटर है लैगिंग पावर को क्या कर रहा है, डिलीवर कर रहा है और लीडिंग पावर को एब्जॉर्ब कर रहा है, और जो इंडक्टर है वो लैगिंग पावर को एब्जॉर्ब कर रहा है और जो, और जो लीडिंग पावर है उसे क्या कर रहा है, डिलीवर कर रहा है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर अगर हम लोग देखें हमारे पास रिएक्टिव पावर के लिए इक्वेशन होता है mod of V R is equal to magnitude of receiving voltage is equal to magnitude of sending end voltage minus X Q load, और यहाँ पर ये डिनोमिनेटर में वी एस। यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर जब हम इंटरनल वोल्टेज कंट्रोल में हम लोग करते क्या है, जो सेंडिंग एंड वोल्टेज है उसको हम लोग कंट्रोल करते हैं। सिमिलरली सीरीज कैपेसिटर मेथड या फिर बोल सकते हैं सीरीज कंपनसेशन मेथड में हम लोग करते क्या है, ये जो एक्स है उसको हम लोग बेसिकली करते हैं कंट्रोल, और शंट कंपनसेशन मेथड में हम लोग करते क्या है, ये जो क्यू है उसको हम लोग बेसिकली करते हैं कंट्रोल। तो हर एक मेथड के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला बात कर लेते हैं शंट कंपनसेशन मेथड के बारे में। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया शंट कंपनसेशन मेथड में बेसिकली होगा क्या, ये शंट कंपनसेशन मेथड में आपका जो कैपेसिटर होगा वो शंट वाली ब्रांच में कनेक्टेड होगा, और वो जो शंट वाली ब्रांच होगी वो बस और ग्राउंड के बीच में कनेक्टेड होगी। और ये जो शंट कंपनसेशन है इसका जो एप्लीकेशन है वो आपको बेसिकली मिलता है अंडर वोल्टेज के केस में। अगर आपके सिस्टम में अगर अंडर वोल्टेज हो रहा है तो वहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो शंट कैपेसिटर मेथड या फिर बोल सकते हो शंट कंपनसेशन मेथड। यहाँ पर अगर हम लोग देखें, in shunt compensation capacitor is connected in shunt branch in between bus and ground. Shunt compensation method में जो कैपेसिटर होता है उसको हम लोग शंट ब्रांच में कनेक्ट करते हैं, और वो जो शंट ब्रांच होती है वो बस और ग्राउंड के बीच में कनेक्टेड होती है। यहाँ पर ये शंट कंपनसेशन मेथड का अगर हम लोग एप्लीकेशन देखें तो अंडर वोल्टेज है। शंट कंपन शंट कैपेसिटर के हेल्प से जो Transmission line करंट है उसको भी हम लोग कंट्रोल करते हैं, जिसकी वजह से होता है कि हमारे जो Transmission line का जो वोल्टेज है, वोल्टेज ड्रॉप वो भी थोड़ा रिड्यूस हो जाता है। जो कैपेसिटर हम लोग जो यूज़ करते हैं वो बेसिकली हम लोग लैगिंग पावर फैक्टर लोड के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जो कैपेसिटर जैसे कि हमने डिस्कस किया जो शंट कंपनसेशन मेथड है, शंट कंपनसेशन मेथड के हेल्प से आप क्या कर सकते हो, रिएक्टिव पावर को कंट्रोल कर सकते हो, और साथ ही साथ जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है हमारे सिस्टम में उसको भी आप कंट्रोल कर सकते हो। सिमिलरली जो पावर फैक्टर है उसको भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं with the help of shunt compensation method. तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जो शंट कैपेसिटर है वो वोल्टेज को भी इंप्रूव करता है और पावर फैक्टर को भी इंप्रूव करता है और पावर फैक्टर इंप्रूव होता है by controlling the reactive power. Shunt compensation में होता क्या है, जो सर्ज इंपीडेंस लोडिंग होती है वो इंक्रीज़ कर जाती है। तो यहाँ पर ये शंट कंपनसेशन मेथड से हमने क्या क्या समझा, शंट कंपनसेशन मेथड में बेसिकली लगा होता है शंट कैपेसिटर, और ये जो कैपेसिटर होता है शंट वाली ब्रांच में लगा होता है, जो ब्रांच होती है बस और ग्राउंड के बीच में कनेक्टेड होती है। शंट कंपनसेशन का जो एप्लीकेशन होता है अंडर वोल्टेज, शंट कंपनसेशन के हेल्प से जो रिएक्टिव पावर है उसको हम लोग कंट्रोल करते हैं, जिसकी वजह से हमारे सिस्टम का जो वोल्टेज है, जो सिस्टम का जो पावर फैक्टर है वो भी इंप्रूव होता है, और साथ ही साथ शंट कंपनसेशन के हेल्प से जो Transmission line का जो करंट है उसको भी हम लोग कंट्रोल कर पाते हैं, जिसकी वजह से हमारे Transmission line में जो वोल्टेज ड्रॉप है वो कम से कम हो पाता है। और सिमिलरली शंट कंपनसेशन मेथड के हेल्प से जो सर्ज इंपिडेंस लोडिंग होती है वो भी इंक्रीज़ करती है। सिमिलरली दूसरे मेथड के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है series compensation method. Series compensation method में बेसिकली होता क्या है, series compensation method. In series compensation जैसे कि नाम से पता चल रहा है, सीरीज़ कंपनसेशन मेथड में होगा कि आपका जो कैपेसिटर होगा कौन सी वाली ब्रांच में कनेक्टेड होगा, सीरीज़ वाली ब्रांच में कनेक्टेड होगा। तो सीरीज़ कंपनसेशन मेथड में जो कैपेसिटर होगा वो सीरीज़ वाली ब्रांच में कनेक्टेड होगा, और ये जो कैपेसिटर होगा वो अंडर वोल्टेज को भी करेक्ट कर पाएगा और ये ओवर वोल्टेज को भी करेक्ट कर पाएगा। यहाँ पर शंट कंपनसेशन जो था वो सिर्फ और सिर्फ अंडर वोल्टेज को ही करेक्ट कर पा रहा था, मगर ये जो सीरीज़ कंपनसेशन है, जो सीरीज़ कंपनसेशन मेथड है, series capacitor method of controlling voltage, इससे आप ओवर वोल्टेज को भी कंट्रोल कर सकते हो और Transmission line के अंडर वोल्टेज को भी कंट्रोल कर सकते हो। तो यहाँ पर ये जो सीरीज़ कंपनसेशन है इसका हमें यहाँ पर एडवांटेज मिल जाता है over shunt compensation. Similarly series compensation of voltage control can be use for both leading power factor load and lagging power factor load. जो सीरीज कंपनसेशन मेथड है आप उसको दोनों लोड के लिए यूज़ कर सकते हो, लीडिंग पावर फैक्टर लोड के लिए भी और लैगिंग पावर फैक्टर लोड के लिए भी। मगर ये जो शंट कंपनसेशन जो मेथड था ये हम लोग सिर्फ यूज़ कर पा रहे थे लैगिंग पावर फैक्टर लोड के लिए, मगर ये जो सीरीज़ कंपनसेशन मेथड है उस, उसको हम लोग लीडिंग पावर फैक्टर लोड के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और लैगिंग पावर फैक्टर लोड के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसका मतलब जो सीरीज़ कंपनसेशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। साथ ही साथ सीरीज़ कंपनसेशन में आपको एक और एडवांटेज क्या मिल जाता है, सीरीज़ कंपनसेशन आपके सिस्टम की स्टेबिलिटी को भी इंप्रूव करता है। तो सीरीज़ कंपनसेशन तो बहुत अच्छा हो गया in comparison with the shunt compensation. मगर अगर हम लोग देखें जो सीरीज़ कंपनसेशन है इसका ड्रॉबैक भी होता है कि जो सीरीज़ कंपनसेशन है वो आपके सिस्टम के फॉल्ट करंट को क्या कर देता है, सिस्टम के फॉल्ट करंट को कर देता है इंक्रीज़। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो सीरीज़ कंपनसेशन मेथड होता है वो आपके सिस्टम की स्टेबिलिटी को भी इंप्रूव करता है। पावर सिस्टम की जो स्टेबिलिटी होती है उसको हम लोग तीन पैरामीटर के रेस्पेक्ट में डिफाइन करते हैं, वोल्टेज स्टेबिलिटी, फ्रीक्वेंसी स्टेबिलिटी और एंगुलर स्टेबिलिटी। वोल्टेज स्टेबिलिटी में होता क्या है, वोल्टेज स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग आपके सिस्टम का वोल्टेज वेरिएशन अगर प्लस माइनस फाइव परसेंट हो रहा है तो इसका मतलब आपका जो सिस्टम है वो स्टेबल है वोल्टेज को लेके। फ्रीक्वेंसी की स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग अगर आपके सिस्टम की frequency plus minus two percent vary कर रही है तो इसका मतलब आपका जो सिस्टम है वो स्टेबल है। प्लस माइनस टू परसेंट से फ्रीक्वेंसी अगर ज़्यादा वेरी कर गई इसका मतलब आपका पावर सिस्टम अनस्टेबल हो गया।
एंगुलर स्टेबिलिटी एसोसिएटेड होती है सिंक्रोनस जनरेटर के रोटर के रोटर एंगल के साथ। अगर रोटर एंगल में किसी भी तरीके का मैकेनिकल डिस्टर्बेंस होता है और वो मैकेनिकल डिस्टर्बेंस फेस करने के बाद अगर रोटर एंगल अपने नॉर्मल पोजीशन पर आ जाता है, नॉर्मल कंडीशन में आ जाता है, तो ऐसे केस में आपका जो पावर सिस्टम है वो क्या है, वो है स्टेबल। मगर मैकेनिकल डिस्टर्बेंस फेस करने के बाद आपका रोटर एंगल अगर नॉर्मल पोजीशन पे नहीं आ पाता तो इसका मतलब आपका पावर सिस्टम अनस्टेबल हो गया in terms of angular stability. तो सीरीज़ कंपनसेशन आपके सिस्टम की स्टेबिलिटी को भी इम्प्रूव करने का काम करता है। मगर यहाँ पर हमने ये देखा कि जो सीरीज़ कंपनसेशन है वो क्या कर दे रहा है, फॉल्ट करंट के मैग्नीट्यूड को इंक्रीज़ कर दे रहा है। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया वोल्टेज स्टेबिलिटी, फ्रीक्वेंसी स्टेबिलिटी और अपना रोटर स्टेबिलिटी, वोल्टेज स्टेबिलिटी के according, as per voltage stability voltage variation should not fluctuate by plus minus five percent. Angular stability के according as per angular stability rotor angle delta should be stable. Frequency stability के अकॉर्डिंग जो फ्रीक्वेंसी में जो वेरिएशन है वो प्लस माइनस टू परसेंट ही होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने बात किया सीरीज़ कंपनसेशन मेथड के बारे में, साथ सिमिलरली बात कर लेते हैं लास्ट मेथड के बारे में जो कि है शंट रिएक्टर मेथड। नाम से पता चल रहा है रिएक्टर, रिएक्टर मतलब क्या, इंडक्टर। तो हमें पता है जो इंडक्टर है वो क्या करता है, वोल्टेज को रिड्यूस करता है और जो कैपेसिटर है वोल्टेज को इंक्रीज़ करता है। तो यहाँ पर ये जो शंट रिएक्टर होता है इसको हम लोग बेसिकली यूज़ करते हैं ओवर वोल्टेज Transmission सिस्टम में अगर ओवर वोल्टेज हो रहा है तो ओवर वोल्टेज को रिड्यूस करने के लिए हम लोग बेसिकली यूज़ करते हैं शंट रिएक्टर मेथड, जैसे कि हमने डिस्कस किया। शंट रिएक्टर आपने सुना होगा, जब हम लोग फेरेंटी इफेक्ट पढ़ रहे थे तभी हमने ये बात किया था कि जो रिसीविंग एंड का जो वोल्टेज होता है वो ज़्यादा होता है in comparison with the sending end voltage, और रिसीविंग एंड के वोल्टेज को कम करने के लिए हम लोग लगाते हैं शंट रिएक्टर। तो ये जो शंट रिएक्टर है वो ओवर वोल्टेज को करेक्ट करने के लिए काम करता है। Shunt reactor is use to correct over voltage in transmission system. Shunt reactor is nothing but it is an inductor coil. जैसे कि हमने डिस्कस किया जो शंट रिएक्टर है वो कुछ नहीं है, जो इंडक्टर कॉइल ही है। Shunt reactor is also use for leading power factor load. Shunt reactor leading power factor load के लिए यूज़ किया जाता है। Shunt reactor is use to reduce Ferranti effect as well. Shunt reactor क्या करता है, सर्ज इंपिडेंस लोडिंग को क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है। यहाँ पर अगर हम लोग देखें शंट रिएक्टर मेथड और ये शंट कैपेसिटर मेथड, दोनों में क्या डिफरेंस है। Shunt compensation method basically under voltage को करेक्ट करता है और ये जो शंट रिएक्टर मेथड है वो ओवर वोल्टेज को करेक्ट करता है। Shunt compensation lagging power factor load के लिए यूज़ किया जाता है, shunt reactor leading power factor load के लिए यूज़ किया जाता है। शंट कंपनसेशन के केस में सर्ज इंपिडेंस लोडिंग इंक्रीज होती है और ये शंट रिएक्टर के केस में सर्ज इंपिडेंस लोडिंग क्या होती है, डिक्रीज करती है। तो अभी हम लोग क्विकली डिफरेंस देख लेते हैं शंट कंपनसेशन और सीरीज़ कंपनसेशन के बाद बीच में। फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि जो सिंक्रोनस जनरेटर है उसके हेल्प से हम लोग किस तरीके से वोल्टेज को कंट्रोल करते हैं। यहाँ पर ये शंट कंपनसेशन मेथड और यहाँ पर ये सीरीज़ कंपनसेशन मेथड। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें शंट और सीरीज़, शंट मतलब क्या, पैरेलल वाली ब्रांच, और जब भी पैरेलल हमारे माइंड में क्लिक होता है इसका मतलब वोल्टेज, और सीरीज़ मतलब क्या, सीरीज़ वाली ब्रांच, और सीरीज़ जब भी आता है तो हमारे माइंड में आता है करंट। तो ऑब्वियसली सीरीज़ कंपनसेशन में करंट का कुछ ज़्यादा लेना देना होगा, शंट कंपनसेशन में वोल्टेज का कुछ ज़्यादा लेना देना होगा। तो ये रीज़न की वजह से शंट कंपनसेशन को हम लोग यूज़ करते हैं हाई वोल्टेज और लो करंट रेटिंग के लिए, और जो सीरीज़ कंपनसेशन होता है यूज़ किया जाता है लो वोल्टेज और हाई करंट रेटिंग के लिए। यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने डिस्कस किया था, जो शंट कंपनसेशन होता है पावर फैक्टर को इंप्रूव करता है, मगर जो सीरीज़ कंपनसेशन है वो पावर फैक्टर को इंप्रूव नहीं करता। Series compensation do not improve power factor, series compensation आपके सिस्टम की स्टेबिलिटी को इंप्रूव करता है। सिमिलरली अगर हम लोग देखें, यहाँ पर अगर हम लोग देखें तीसरा point, current in the line can be control using shunt compensation. Line का जो करंट है उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं शंट कंपनसेशन मेथड का यूज़ करते हुए। Reactance of line is control using series compensation. Line का रिएक्टेंस हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं सीरीज कंपनसेशन का यूज़ करते हुए। यहाँ पर अगर हम लोग देखें शंट कंपनसेशन में रिएक्टेंस हाई होगा और कैपेसिटेंस लो होगा, सीरीज कंपनसेशन में रिएक्टेंस लो होगा और कैपेसिटेंस हाई होगा। यहाँ पर अगर हम लोग देखें reactive power does not change with change in load. Shunt compensation में जो रिएक्टिव पावर है वो चेंज नहीं होता लोड चेंज होने पर, और सिमिलरली सीरीज कंपनसेशन में जो रिएक्टिव पावर है वो चेंज होने लगता है लोड चेंज होने पर। सिमिलरली अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने डिस्कस किया, जो शंट कंपनसेशन होता है हम लोग यूज़ करते हैं बेसिकली अंडर वोल्टेज के लिए, और जो सीरीज़ कंपनसेशन है उसको हम लोग बेसिकली दोनों वोल्टेज के लिए यूज़ करते हैं, ओवर वोल्टेज और अंडर वोल्टेज दोनों के लिए। शंट कंपनसेशन में भी जो सर्ज इंपीडेंस लोडिंग होती है इंक्रीज़ करती है, सीरीज़ में भी सर्ज इंपीडेंस लोडिंग इंक्रीज़ करती है। शंट आपका पावर फैक्टर करेक्ट कर सकता है, मगर ये जो सीरीज़ है वो आपके सिस्टम की स्टेबिलिटी को क्या कर सकता है, इंप्रूव कर सकता है। सिमिलरली जो सीरीज़ कंपनसेशन है वो फॉल्ट करंट को इंक्रीज़ कर देता है, मगर शंट कंपनसेशन फॉल्ट करंट को इंक्रीज़ नहीं कर पाता। तो हमने यहाँ पर बात की स्टैटिक वोल्टेज कंट्रोल के बारे में। अभी आ जाते हैं डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल पर। स्टैटिक वोल्टेज कंट्रोल से हमने क्या समझा, voltage control using static device like inductor and capacitor is known as static voltage control. अगर हम लोग वोल्टेज का कंट्रोल कर रहे हैं स्टैटिक डिवाइस का यूज़ करते हुए, जैसे कि इंडक्टर हो गया, कैपेसिटर हो गया, तो जो वोल्टेज कंट्रोल मेथड होता है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं स्टैटिक वोल्टेज कंट्रोल। अभी आ जाते हैं डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल के ऊपर। डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल में क्या होता है, dynamic voltage control, voltage control using dynamic device like synchronous motor. यहाँ पर ये सिंक्रोनस, ये हमने जो लिखा है ये बेसिकली सिंक्रोनस जनरेटर नहीं है, सिंक्रोनस मोटर है। तो अगर हम लोग वोल्टेज को कंट्रोल कर रहे हैं सिंक्रोनस मोटर का यूज़ करते हुए, तो ये जो मेथड होता है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं dynamic voltage control method. Dynamic voltage control method आप ऐसा भी बोल सकते हो, जैसे कि हमने पढ़ा होगा इलेक्ट्रिकल मशीन में स्टैटिक टाइप की मशीन होती है और डायनेमिक टाइप की मशीन होती है। ये पावर सिस्टम हम लोग कुछ ही दिनों में कवर कर लेंगे, फिर उसके बाद अगस्त में हम लोग स्टार्ट करने वाले इलेक्ट्रिकल मशीन। इलेक्ट्रिकल मशीन भी हमारा जल्दी से हम लोग जो मेन मेन जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में बात करेंगे। फिर उसके बाद हमारा पावर सिस्टम इलेक्ट्रिकल मशीन भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग सितंबर में शायद से ले लेंगे U double E utilization of electrical energy और अपना इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट। साथ ही साथ जो माइक्रो प्रोसेसर की जो बची वीडियो है उसे भी हमें अपलोड करना, और जो कंट्रोल सिस्टम में थोड़ा बहुत जो कंसेप्ट है वो रह गया था उसके बारे में भी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा। तो इलेक्ट्रिकल Engineering में आपको जो जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है उसकी हर एक वीडियो आपको मिलेंगी ये वाले चैनल पर।
तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने यहाँ पर डिस्कस किया था, अगर आप वोल्टेज को अगर कंट्रोल कर रहे हो डायनेमिक डिवाइस का यूज़ करते हुए, डायनेमिक डिवाइस मतलब जैसे कि rotating machine, electrical simple word में वोल्टेज को आप कंट्रोल कर रहे हो इलेक्ट्रिकल मशीन का यूज़ करते हुए, तो इसका मतलब डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल हो गया। इलेक्ट्रिकल मशीन मतलब स्पेसिफिकली सिंक्रोनस मोटर। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, in dynamic voltage control method voltage can be control by using synchronous motor at no load, synchronous coil, synchronous phase condenser या फिर आप बोल सकते हो मॉडिफायर। तो डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल मेथड में जो वोल्टेज है उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं सिंक्रोनस मोटर को नो लोड पर चलाते हुए, सिंक्रोनस कॉइल का यूज़ करते हुए और सिंक्रोनस फेस कंडेंसर या फिर मॉडिफायर का यूज़ करते हुए। तो हम लोग ये पहले दो मेथड के बारे में बात करेंगे। जो डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल है इसका आपको एडवांटेज भी मिलता है। इसका एडवांटेज क्या होता है कि जो डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल होता है वो ज़्यादा वर्सटाइल होता है। क्यों ज़्यादा वर्सटाइल होता है इसका रीज़न अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल में हमें बेसिकली क्या करना होता है, डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल में जो सिंक्रोनस मोटर है उसका जो फील्ड फील्ड करंट होता है उसे हमें क्या करना होता है, वेरी करना होता है, जिसके वजह से होता है कि जो वोल्टेज और जो पावर फैक्टर होता है वो इंप्रूव हो जाता है। तो सिंक्रोनस मोटर के फील्ड करंट को वेरी करो, जिसके हेल्प से पावर फैक्टर और जो वोल्टेज है वो दोनों कंट्रोल हो जाएगा। तो ये एक एडवांटेज होता है डायनामिक वोल्टेज कंट्रोल का, ये ज़्यादा वर्सटाइल होता है, ज़्यादा मतलब ये फ्लेक्सिबल होता है, फ्लेक्सिबिलिटी इसकी ज़्यादा होती है, अपने अकॉर्डिंगली हम लोग वोल्टेज को लाइन सिस्टम में कंट्रोल कर सकते हैं। मगर इसका डिसएडवांटेज भी होता है, क्योंकि आप देखो यहाँ पर यूज़ कर रहे हो इलेक्ट्रिकल मशीन, इलेक्ट्रिकल मशीन में होते हैं लॉसेस, और ये लॉसेस की वजह से क्या होता है, सिस्टम की एफिशिएंसी गिर जाती है। इससे पहले हमने बात किया था, तो यही रीज़न की वजह से जो डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल मेथड है इसके डिसएडवांटेज भी है कि ये थोड़ा कम एफिशिएंट होता है, क्योंकि हमारी इलेक्ट्रिकल मशीन में होते हैं लॉसेस। मगर यहाँ पर ये जो इनएफिशिएंसी की जो प्रॉब्लम है, इनएफिशिएंट जो है ये प्रॉब्लम, तो ये प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए हम लोग बेसिकली यूज़ करते हैं F A C T S device in voltage controlling. तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने डिस्कस किया, हम लोग यूज़ कर सकते हैं सिंक्रोनस मोटर को नो लोड पर। जब हम लोग सिंक्रोनस मोटर को नो लोड पर यूज़ करेंगे, जैसे कि हमने डिस्कस किया synchronous motor at no load, तो जब हम लोग सिंक्रोनस मोटर को नो लोड पर यूज़ करेंगे, when synchronous motor works at no load then it act as a synchronous condenser या फिर बोल सकते हैं कैपेसिटर। जब हम लोग सिंक्रोनस मोटर को नो लोड पर यूज़ करते हैं तो जो सिंक्रोनस मोटर है वो कंडेंसर या फिर बोल सकते हैं कैपेसिटर के तौर पर काम करती है। और ये जो कैपेसिटर है वो कर, करता क्या है, इसका ऑब्वियसली कैपेसिटर इंडक्टर आ गया, इसका मतलब क्या, रिएक्टिव पावर कंट्रोल होगा, रिएक्टिव पावर कंट्रोल होगा, इसका मतलब आपके सिस्टम का जो पावर फैक्टर है, वोल्टेज है, वो कंट्रोल होगा। तो यहाँ से हमने ये देखा जब सिंक्रोनस मोटर नो लोड पर काम करती है तो जो सिंक्रोनस मोटर है वो कैपेसिटर के तौर पर काम करती है। और यहाँ पर ये जो कैपेसिटर है वो क्या करेगा, रिएक्टिव पावर को कंट्रोल करेगा, जिसकी वजह से वोल्टेज और जो पावर होगा वो कंट्रोल होगा। Due to this method power factor is also control. ये मेथड के हेल्प से आप पावर फैक्टर भी कंट्रोल कर सकते हो। We can control synchronous motor by controlling field current due to which voltage and power factor will also be control. जैसे कि हमने यहाँ पर डिस्कस किया synchronous motor at no load को यूज़ करते हुए हमें क्या करना होगा, फील्ड करंट को कंट्रोल करना होगा। फील्ड करंट को कंट्रोल करते हुए जो वोल्टेज और जो पावर फैक्टर होगा आपके सिस्टम का वो क्या होगा, इम्प्रूव होगा। मगर यहाँ पर आपको सिंक्रोनस मोटर को कैसा यूज़ करना है, सिंक्रोनस मोटर को आपको नो लोड पर यूज़ करना है। सिमिलरली बात कर लेते हैं दूसरे मेथड के बारे में, सिंक्रोनस कॉइल मेथड के बारे में। तो अब ये सिंक्रोनस कॉइल में हम लोग बेसिकली करेंगे क्या, यहाँ पर अगर हम लोग देखें व्हेन एन अंडर एक्साइटेड, जब भी under excited synchronous motor no load पर काम करती है तो ये सिंक्रोनस कॉइल के तौर पर काम करती है या फिर हम लोग बोल सकते हैं इंडक्टर के तौर पर काम करती है। तो यहाँ से हमने ये देखा जब under excited synchronous motor no load पर काम करेंगे, अंडर एक्साइटेड सिंक्रोनस मोटर जब नो लोड पर काम करेंगी तो ऐसे केस में under excited synchronous motor act करेंगी इंडक्टर के तौर पर। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो इंडक्टर होगा क्या करेगा, रिएक्टिव पावर को एब्जॉर्ब करेगा या फिर हम लोग बोल सकते हैं रिएक्टिव पावर को कंट्रोल करेगा, जिसकी वजह से जो वोल्टेज और जो पावर फैक्टर होगा सिस्टम का वो कंट्रोल होगा। जैसे कि हमने डिस्कस किया था डिसएडवांटेज डायनेमिक सिस्टम का, dynamic method of controlling voltage, इसका डिसएडवांटेज क्या होता है, सिस्टम में होते हैं लॉसेज, मशीन में होते हैं लॉसेज, जिसके वजह से डायनेमिक वोल्टेज कंट्रोल थोड़ा इनएफिशिएंट हो जाता है। तो इनएफिशिएंसी को रिड्यूस करने के लिए हम लोग बेसिकली यूज़ करते हैं F A C T S device, जिसका फुल फॉर्म होता है फ्लेक्सिबल एसी Transmission सिस्टम। तो इसके बारे में हम लोग F A C T S flexible AC transmission system के ही कॉन्सेप्ट में बात करेंगे।